नमस्कार, जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, सुपर स्टार क्लासेस में स्वागत है आपका। आज हम लोग हिंदी के मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक समास को डिस्कस करेंगे, जो सुपर टेट, यूपी टेट अन्य एग्जाम्स में प्रश्नों को बार बार पूछा जाता है। तो आइए डिस्कस करते हैं समास को। तो दोस्तों सबसे पहले समझते हैं समास का अर्थ क्या होता है। तो समास का अर्थ होता है संक्षेप या संक्षिप्तीकरण। समास मीन्स क्या होता है? संक्षेप या संक्षिप्तीकरण। ये बात तो आप समझ गए। समास किस उपसर्ग से मिलकर बना है, ये इंपॉर्टेंट बात है। तो सम उपसर्ग से मिलकर कौन सा शब्द बना है? तो समास। समास होता क्या है दोस्तों, ये जान लेते हैं। तो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर जो नया शब्द बनता है उसी को हम क्या कह सकते हैं दोस्तों, तो समास कह सकते हैं। समास मोस्टली दो पदों से जुड़कर बना होता है बना होता है और जिसे हम क्या कह सकते हैं दोस्तों, एक नया पद या इसी को हम कह सकते हैं समस्त पद। तो सबसे इम्पोर्टेंट बात क्या है कि समास को हम समस्त पद भी कह सकते हैं और समासिक पद भी कह सकते हैं, क्योंकि ये दो पदों से मिलकर बना होता है। आइए नेक्स्ट इम्पोर्टेंट बात समझते हैं। समास के लिए कम से कम कितने शब्द होने चाहिए? तो कम से कम दो शब्द होने चाहिए या दो शब्द होना आवश्यक होता है किसमें? समाज के लिए, समास के लिए। पहले पद को हम क्या कह सकते हैं? पूर्व पद, और दूसरे पद को समास में क्या कहा जाता है? उत्तर पद। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रहती है क्योंकि समास में दो पद होते हैं, एक पूर्व पद होता है, दूसरा कौन सा पद होता है दोस्तों? तो उत्तर पद होता है। समास होने पर दोनों पद या अधिक पद मिलकर एक संक्षिप्त रूप धारण करते हैं, हम जिसे क्या कह सकते हैं? समास। तो एक बात इंपॉर्टेंट इसमें क्या है दोस्तों कि समास में जो दोनों पद होंगे या उससे अधिक पद होंगे एक संक्षिप्त रूप ग्रहण करेंगे, जिसे हम क्या कह सकते हैं? समास कह सकते हैं। समास में बीच की जो विभक्तियाँ होती हैं दोस्तों वे लुप्त हो जाती हैं। ये इंपॉर्टेंट बात आपके लिए जाननी जरूरी है कि समास में विभक्तियाँ होती हैं तो ये विलुप्त हो जाती हैं या लुप्त हो जाती हैं। कहने का मीन्स समास पद का हम क्या करते हैं? समास विग्रह करते हैं। जैसे अगर बात करें नीलकंठ, तो नीलकंठ वैसे तो भगवान शिव को कहा जाता है। तो एक इम्पोर्टेंट बात क्या है, इसको नीलकंठ का समास विग्रह कैसे करेंगे? नीला है कंठ जिसका, तो ये आपका क्या है दोस्तों? तो ये समास विग्रह है। क्या है? समास विग्रह। इसी तरीके से अगर बात करें देवालय, तो ये आप जानते हो देव के लिए आलय, तो यहाँ पर समास विग्रह पद क्या है आपका? देव के लिए आलय क्या है? समास विग्रह है। जैसे अगर बात कर लें गुरु दक्षिणा की, तो गुरु दक्षिणा मीन्स क्या है? जैसे गुरु के लिए दक्षिणा। तो दोस्तों यहाँ पर जो समासिक पद क्या है? गुरु दक्षिणा समासिक पद है, जबकि समास विग्रह पद क्या है? गुरु के लिए दक्षिणा। इसी तरीके से अगर नेत्रहीन की बात करते हैं तो नेत्रहीन आपका कैसा समास है? तो समासिक पद नेत्रहीन है, जबकि नेत्र से हीन ये आपका समास विग्रह हो जाएगा। ऋण मुक्त की अगर बात कर लें, ऋण से मुक्त, तो ये बात तो आप समझ गए होंगे कि समास पद क्या होता है और समास विग्रह क्या होता है। आइए अब बात करते हैं समास के प्रकारों की दोस्तों। तो समास के समास निम्न चार प्रकार के होते हैं। कहने का मतलब मेन जो आपके समास हैं दोस्तों वो चार ही इसके प्रकार होते हैं, जैसे अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास और द्वंद्व समास और, और नेक्स्ट आपके क्या है? बहुव्रीहि समास। तो ये चार कौन कौन से समास? अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास, बहुव्रीहि समास।
अब सबसे इम्पोर्टेंट इसमें एक बात कही जाती है, तत्पुरुष समास के इसमें कई भेद होते हैं। मीनिंग जैसे हम लोगों ने पढ़ा है कि जो तत्पुरुष का जैसे कर्म तत्पुरुष होता है, करण तत्पुरुष होता है, संप्रदान तत्पुरुष, अपादान तत्पुरुष और साथ ही साथ संबंध और अधिकरण तत्पुरुष। तो ये तत्पुरुष के प्रकार हो गए। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट क्या बात है, इसके उपभेदों में दो समास मुख्य रूप से जाने जाते हैं, जैसे कर्मधारय तत् कर्मधारय समास और आपका द्विगु समास। कर्मधारय समास और द्विगु समास क्या है, ये किसके भेद हैं? तो ये उपभेद हैं तत्पुरुष समास के। इसी में एक अन्य भेद भी आपका अगर हम लोग पढ़ते हैं, नग तत्पुरुष और अलुक तत्पुरुष, ये भी एग्जाम में इसके इससे भी एग्जाम्पल्स दे दिए जाते हैं, तो बच्चे मोस्टली गलत ही कर देते हैं। तो ये बात समझी, समास के कितने प्रकार होते हैं। समास के मुख्य रूप से चार प्रकार होते हैं दोस्तों, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। अब आइए बात कर लेते हैं मुख्य रूप से जो एग्जाम एग्जाम्स में जो आपके जो टाइप पूछे जाते हैं, जैसे अव्ययीभाव समास के कई सारे एग्जाम्पल्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो एग्जाम के लिए बहुत ही नेसेसरी हैं और यहाँ से कोई ना कोई प्रश्न बन जाता है जो काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो इसकी आइए सबसे पहले समझते हैं परिभाषा को दोस्तों। जिस समास का पूर्व पद प्रधान होता है उसे हम क्या कर, देखो अव्ययीभाव समास में मुख्य रूप से क्या बात याद रखनी है, इसमें पूर्व पद प्रधान होता है तथा और जो पद है वो कैसा हो, अव्यय हो, और इसी को हम बोलते हैं अव्ययीभाव समास। तो दो बातें याद रखिए, इसमें पूर्व पद प्रधान होता है और साथ ही साथ वो पद कैसा हो, अव्यय हो। तो हमारा समास कौन सा हो जाएगा दोस्तों, तो अव्ययीभाव समास हो जाएगा। अब हम यहाँ से समझते हैं एग्जाम्पल्स को कि कौन-कौन से एग्जाम्पल आपके सुपर टेट, यूपी टेट या स्टेट लेवल की जो भी एग्जाम्स होती हैं, पुलिस में, अन्य एग्जामों में, लेखपाल की एग्जाम्स में, तो वहाँ से जो मेन इंपॉर्टेंट क्या है एग्जाम्पल्स हैं, जैसे यथासंभव, ये कौन सा समास है, तो आंसर होगा आपका दोस्तों अव्ययीभाव समास। साथ ही साथ प्रतिदिन, यानी कहने का मीन्स क्या है, ये जो समास है इसको अगर हम विग्रह करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा प्रत्येक दिन। अब जैसे एग्जाम में पूछा जाता है भरपेट, तो इसका विग्रह हो जाएगा पेट भरकर, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया। आमरण, यानी कहने का मीन्स क्या है, इसका विग्रह होगा मरने तक, और आजन्म यानी जन्म भर। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यथाशक्ति जब पूछ देते हैं यानी शक्ति के अनुसार, ये भी अव्ययीभाव समास है आपका। और यथारुचि, रुचि के अनुसार, ये आपका कौन सा समास है दोस्तों, तो अव्ययीभाव समास है। साथ ही साथ यथाविधि, विधि के अनुसार, किसके अनुसार, विधि के अनुसार कौन सा समास है, तो अव्ययीभाव समास है। सबसे इंपॉर्टेंट इसमें जो एग्जाम्पल बनता है रातों रात, यानी रात के अनुसार दोस्तों। तो अगर ये एग्जाम्पल ये अगर मोस्टली एग्जाम में पूछा जाता है तो मोस्टली बच्चे गलत करते हैं, और इसमें कौन सा समास है तो ये आपको जान के रखना है। रातों रात में कौन सा समास है तो अव्ययीभाव समास है, ये एग्जाम में गलत नहीं करना है बिल्कुल।
मन माना कहने का मीन्स मन के अनुसार, तो ये भी अव्ययीभाव समास है, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया। मन माना, यथा शीघ्र, देखो यथा शब्द लगाओ तो आप समझ जाइए कि आपका कौन सा समास हो जाएगा, अव्ययीभाव समास हो जाएगा। जैसे हमने अभी पढ़ा यथाशक्ति पढ़ा, यथा रुचि पढ़ा पीछे, यथा विधि पढ़ा और साथ ही साथ यथा संभव और यथाशीघ्र। तो ये काफ़ी एग्जाम्पल आपके जुड़े हुए किससे हैं, अव्ययीभाव समास से, जिसमें आपको याद रखना है रातों रात, मनमाना याद रखना है। और साथ ही साथ एक और एग्जाम्पल पूछा जाता है परीक्षा में यथासंभव, इसमें कौन सा समास है, तो दोस्तों याद रखना है इसमें भी अव्ययीभाव समास है और इसको भी आप क्लिक कर जाएंगे तुरंत अगर एग्जाम में आता है। साथ ही साथ एक एग्जाम्पल सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट इसका क्या है दोस्तों, पल पल। पल पल में कौन सा समास है और मोस्टली बच्चे गलत करते हैं कौन सा इसमें है, तो याद रखना पल पल में अव्ययीभाव समास है। और ये तो आप जानते ही हैं कि प्रत्येक क्या होता है, प्रत्येक में कौन सा समास है, तो अव्ययीभाव समास प्रत्येक में है, प्रतिदिन में है। तो ये बड़े ही इंपॉर्टेंट मीन्स कहने मीन्स क्या है, एग्जाम्पल थे। और इस समास में आपने बड़े अच्छे से एग्जाम्पल्स को समझा, साथ ही साथ परिभाषा को समझा। हम लोगों ने ये जाना कि समास के प्रकार क्या हैं और साथ साथ हम लोगों ने परिभाषा को समझा। तो आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक में फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।